तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो आ चुके हैं एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको dead mobile को कैसे स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं वो बताने वाला हूँ। अगर काफ़ी सारे भाई लोग इस बारे में अगर अच्छी जानकारी रखते हैं तो वो वीडियो को स्किप करके जा सकते हैं, बट जो भाई लोग को नहीं पता है कि dead mobile को कैसे स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं multimeter से, तो वो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखें, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम फ़ोन को खोल लेते हैं, ठीक है, यही करते हैं, फ़ोन खोल लेते हैं। मैंने पहले से खोल के रखा हुआ है। और सबसे फर्स्ट स्टेप हमारा ये होता है कि बैटरी को चेक करना, ठीक है, कि बैटरी कितनी चार्ज है, ठीक है। multimeter को 20 वोल्ट पे सिलेक्ट करना है आपको और बैटरी की पावर को चेक करना है। बैटरी की पावर हमें मोबाइल को ऑन करने के लिए 3.4 से लेके 3.8 के बीच होना चाहिए। बैटरी पावर हमें 3.5 मिल रहा है तो ये मोबाइल को ऑन आराम से कर सकती है, इतना पावर है बैटरी में, ठीक है। अगर आपकी बैटरी 3.3 से अगर 4 से अगर कम है तो आपको एक बार बैटरी को चार्ज कर लेना है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप ये है हमारा कि multimeter से हम बैटरी कनेक्टर पे चेक करेंगे शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है, ठीक है। तो multimeter को हम बजर मोड पे सिलेक्ट करेंगे, डायोड मोड पे, और यहाँ पे हम बैटरी के जो पॉइंट है वहाँ पे चेक करेंगे कि इसकी जो वी बैट लाइन और जो टी एच लाइन और I D line पे जो रीडिंग आ रही है या नहीं, ठीक है। तो रेड वाली को ग्राउंड करेंगे और ये हमारी ग्राउंड वाली लाइन हो जाती है और ये हमारी वी बैट लाइन है, ठीक है। तो जो दो लाइन है वो है बीच में हमारी जो टी एच लाइन और I D line, ठीक है। तो वहाँ आपको मैं बहुत छोटे पॉइंट है, आपको वीडियो में नहीं दिखेगा, तो आपको मैं इसके जस्ट साइड में ये चार पॉइंट दिख रहे हैं, इन्हीं में आती है वो दोनों लाइन सप्लाई, ठीक है। तो ये दोनों सप्लाई भी ओके है, यहाँ तक रीडिंग हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। तो दिखा दिया मैंने आपको, इसकी ये चारों लाइन तो ओके है, ठीक है। तो एक बार फिर हम इस पर बैटरी कनेक्टर पे जो हमारी जो वी बैट की लाइन होती है उस पर एक बार फॉरवर्ड बाई भी चेक करते हैं, रिवर्स चेक करते हैं, क्या हमें उस पर हाफ शॉर्टिंग तो नहीं देखने को मिल रही है, तो उसे एक बार चेक कर लेना है। अगर आपका जो वी बैट लाइन पे अगर रिवर्स वाई में अगर आपको अगर हाफ शॉर्टिंग कुछ रीडिंग वगैरह देखने को मिलेगी तो वो फ़ोन आपका हाफ शॉर्ट कंडीशन में होता है, तो उस कंडीशन में कभी फ़ोन ऑन नहीं होता है। अगर ऑन हो भी जाता है, ये देख सकते हैं, पहले मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमें कोई भी शॉर्टिंग देखने को नहीं मिल रही है। अगर यहाँ पे आपको कुछ रीडिंग देखने को मिल रही है तो वो फ़ोन आपका हाफ शॉर्ट कंडीशन में होगा, तो उस कंडीशन में फ़ोन कभी ऑन नहीं होता है। अगर ऑन हो भी जाता है तो बैटरी को बहुत जल्दी डिस्चार्ज करता है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप अब हमारा ये होगा कि जो इसकी पावर बटन है वहाँ तक हमें सप्लाई को चेक करना है कि यहाँ तक बोर्ड से जो सप्लाई यहाँ तक आती है या नहीं, ठीक है। जो पावर बटन है वहाँ पे हमें सप्लाई को चेक करना है। रेड वाली को ग्राउंड करेंगे थोड़ा सा इसे इस साइड कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर दिखाई दे, ठीक है। रेड वाली को आपको ग्राउंड करना है, ठीक है, रेड वाली को ग्राउंड करना है और इसके दोनों पॉइंट पे चेक करना है। आपको एक साइड ग्राउंड मिलेगा, ठीक है, ये ग्राउंड लाइन हो जाती है। ये मेरा multimeter प्रॉब्लम कर रहा है, इसे थोड़ा सा मैं सही कर लेता हूँ पहले। इसकी प्रॉब लूज़ है उसकी वजह से, ठीक है, हो गया। तो देख सकते हैं आप, ठीक है, इसकी एक साइड में हमें ग्राउंड देखने को मिलेगा, ठीक है, ये ग्राउंड लाइन हो गई। अब एक साइड में हमें पॉजिटिव लाइन देखने को मिलेगी, ठीक है, तो यहाँ पे रीडिंग आना चाहिए। ग्राउंड है ये और ये पॉजिटिव लाइन है, तो यहाँ पे हमें रीडिंग देखने को मिल रही है, ठीक है। ये वाली जो बटन है वो चार पिन वाली बटन है, काफ़ी सारे फ़ोन में आपको दो पिन वाली बटन देखने को मिल जाएगी, तो आप उस साइड पे चेक करना और इस साइड पे चेक करना है, ठीक है। ये चार पिन वाली है बटन है, इसकी वजह से मुझे इसी साइड पॉजिटिव लाइन भी मिल रही है, ठीक है। आपको उस साइड भी मिल सकती है पॉजिटिव लाइन, दो पिन वाली बटन होगी तो, तो उस चीज़ का ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। तो यहाँ तक की जो हमारी लाइन है वो भी ओके है। तो एक बार हम बैटरी कनेक्टर को लगा के फिर चेक करेंगे, पावर को भी चेक कर लेंगे क्या यहाँ तक पावर हमें मिलता है नहीं मिलता है, जो फ़ोन को ऑन करने के लिए चाहिए होता है, ठीक है। तो बैटरी कनेक्टर को मैंने लगा दिया है, multimeter को फिर से 20 वोल्ट पे सिलेक्ट करना है आपको। और यहाँ पे जो ब्लैक वाली है उसे कहीं भी बोर्ड से कनेक्ट कर देंगे। और जो बटन है पावर बटन पे हमें पावर को चेक करना है, ठीक है। यहाँ पे हमें पावर 1.8 से लेके 3.8 के बीच पावर मिलता है, मिलेगा, मिलेगा इस, ठीक है, 1.8 से लेके 3.8 के बीच, ठीक है। तो यहाँ पे 3.4 मिल रहा है, मतलब कि यहाँ तक की सप्लाई भी ओके है, ठीक है ना, यहाँ तक की सप्लाई भी ओके है। तो उसके बाद ये बटन भी ख़राब हो सकती है, तो उसको कैसे चेक करना है आपको, ठीक है। बटन को चेक नहीं करना है, उसका तरीका मैं आपको बताता हूँ, ठीक है।
आपको जो ये बटन का जो पत्ता है ना, आपको इसको निकाल देना है, ठीक है। और इसके आसपास आपको देखना है, आजू बाजू आपको तीन या चार पॉइंट आपको छोटे छोटे पॉइंट देखने को मिल जाएंगे। इसमें नहीं है बट काफ़ी सारे फ़ोन में आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। इसके जस्ट साइड में एक ही है, तो उस पिन पे हम वोल्टेज चेक करेंगे। और अगर आपके में तीन चार है पॉइंट छोटे छोटे, तो आप एक एक करके सारे ट्रैक पे चेक कर लेना। आपको वोल्टेज सबसे ज़्यादा जिस पे वोल्टेज मिलेगा आपको उस ट्रैक को सीधे चिमटी से ग्राउंड के साथ शॉर्ट करना है, ठीक है। मुझे यहाँ पे सिर्फ एक ही पॉइंट है तो उस पर वोल्टेज मिल रहा है थ्री फोर, तो उसको आपको चिमटी से ग्राउंड पे शॉर्ट करना है, ठीक है, क्योंकि वही हमारी जो पावर बटन की मेन सप्लाई होती है, ठीक है। उसको अगर चिमटी से शॉर्ट करने पे अगर आपका फ़ोन ऑन हो जाता है तो जाहिर सी बात है आपकी जो पावर बटन ये है ये ख़राब होगी, तो आपको इसको चेंज कर लेना है, ठीक है। और अगर
अगर ये सारे स्टेप फॉलो करने के बाद भी अगर आपका मोबाइल ऑन नहीं हो रहा है तो आपके जो मोबाइल जो सेकेंडरी लाइन है वो कहीं ना कहीं शॉर्ट होगी, तो उसकी वजह से आपका मोबाइल कभी भी ऑन नहीं होगा। तो यहाँ तक आज मैंने यहाँ तक इस वीडियो में बता दिया है और नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा पार्ट टू में कि सेकेंडरी लाइन को कैसे चेक करना है, शॉर्टिंग है या नहीं है, ठीक है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी कुछ आप लोगों को सीखने को मिलेगा। और वीडियो को अभी तक जिसने भी लाइक नहीं किया है वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे भी दबा देना, साथ ही बेल आइकन को भी दबा देना। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।